सर्वेभ्यो नमो नमः। देववाणी संस्कृतम ई गुरुकुलम में आप सभी महानुभावों का हार्दिक स्वागत है। मित्रों, संधि प्रकरणम की श्रृंखला में आज हम हल संधि का एक भेद पढ़ेंगे, लत्व संधि। उसके लिए आचार्य पाणिनि ने सूत्र बनाया है तोरली। तोरली का अर्थ होता है तोह माने तवर्ग के स्थान में, ली, ली का मतलब बाद में ल हो तो क्या हो जाता है, त वर्ग को भी ल हो जाता है। तो तवर्गस्य स्थाने लकारे परतः लकारादेशः भवति, राइट। अब इसको हम उदाहरणों के माध्यम से भी देख लेते हैं। तत् प्लस लयः, देखते जाइएगा, सरल है, कोई कठिन नहीं है। तत् प्लस लयः, तो ये ल है और ये तवर्ग का अक्षर है त, तो इसलिए ल के बाद में रहते हुए इस त को भी क्या हो जाएगा, ल ही हो जाएगा। तो क्या बनेगा, तल्लयः, राइट। इसी प्रकार से दूसरा उदाहरण देखिएगा, तत् प्लस लीनः, तो यहां पर भी ल है आगे, तो इस त को भी क्या हो जाएगा, ल हो जाएगा। तल्लीनः, तल्लीनः ल हो गया। इसी प्रकार से और देखिएगा, उद प्लस लेखः, ये तो बहुत प्रयोग करते हैं आप लोग। उल्लेख, तो ये द है, ये तवर का अक्षर है इसलिए आगे ला आ रहा है, इसलिए इसको भी क्या हो जाएगा, ल। तो उल्लेख, उल्लेखा ऐसे बनता है। अब आपकी समझ में आया होगा, अच्छा जी उल्लेख में तो ये है, उद प्लस लेख था, तो ये क्या बन गया जी, उल्लेख। अब आगे देखिएगा, विद्वान प्लस लिखती, इसको समझ लीजिएगा थोड़ा सा। आपको भाषा में बहुत बड़े-बड़े लोग इसके लिए गलत लिखते हुए दिखेंगे, परंतु आज से आपको गलती नहीं करनी है।
एक उदाहरण से मैं आपको समझा दूँगा। विद्वान प्लस लिखती, ठीक है जी। अब ये क्या है? तवर्ग का अक्षर है न, न है तो न कैसा है? एक तो तवर्ग का है, साथ में ये कैसा है? अनुनासिक। हमने पहले संधियों में पढ़ लिया है कि यह कैसा है? अनुनासिक, अर्थात इसका नासिका से भी उच्चारण किया जाता है, न न, तो ये अनुनासिक भी है। और जो ल होता है, ल, ये दो प्रकार का होता है, एक अनुनासिक अर्थात सानुनासिक और एक होता है निरनुनासिक। दो प्रकार का ल होता है, अब देख लीजिएगा, एक होता है ऐसा और एक होता है ये ऐसा, ठीक है। ल ल दो प्रकार का होता है। ये आपके लिए हो सकता है नया, पर यह होता है, यही समझना है आपको। ल कितने प्रकार का होता है? दो प्रकार का, सानुनासिक और निरनुनासिक, अर्थात अनुनासिक सहित और अनुनासिक रहित। अब क्या है, हम यहाँ पर विद्वान ये न था और ये संधि लगा रहे हैं, तो इसको हमको क्या करना है? सूत्र कहता है जी तवर्ग के स्थान में ल आगे हो तो क्या हो जाएगा? तवर्ग को भी ल हो जाएगा। तो अभी तक तो त थ द ध जो भी हमने किया था वो अनुनासिक नहीं थे, वो तो सामान्य थे, इसलिए उनके स्थान पर ये सामान्य वाला लकार हो गया। परंतु ये न है, ये कैसा है? अनुनासिक। तो अब अनुनासिक के स्थान में अनुनासिक ही आना चाहिए, ये तो स्वाभाविक है भाई। दो प्रकार के हैं, हमने कहा ल होता है, परंतु ल होता है ठीक है, पर ये न तवर्ग का भी है, साथ में अनुनासिक भी है, और वो ल भी है, साथ में अनुनासिक भी है। तो इसलिए जब हम किसी को कुछ या किसी के स्थान पर आदेश करते हैं तो हम उसमें गुणों को मिलाते हैं। में दो तीन आदेश प्राप्त होने पर सबसे ज्यादा गुण जिसके मिलते हैं वही होता है। तो इस यहाँ पर इन दोनों ल हमको करना है, तो कौन से ल के ज्यादा गुण मिल रहे हैं? इस सानुनासिक के, क्योंकि ल भी है और साथ में अनुनासिक भी है, और ये, ये भी अनुनासिक है, इसलिए यहाँ पर क्या होगा? विद्वान। अब देखिएगा ये यहाँ ऐसे ल और लिखती, अब आपको यहाँ पर भी समझना है, आपको हमेशा अभी तक गलत फहमी थी, भ्रम था कि ये सब लोग अनुनासिक कहाँ लगाते थे, इसके ऊपर। कैसे? वो दोषपूर्ण, देखिएगा कैसे लिखते हैं लोग ज़्यादा अधिकतर। विद्वान, आपको ऐसा ही पुस्तकों में लिखा मिलेगा, वह गलत है। आपको ऐसा हर जगह अधिकतर लिखा हुआ ऐसा मिलेगा, अर्थात यहाँ पर लगाते हैं अनुनासिक इस आ को, परंतु ये आ अनुनासिक यहाँ नहीं है, हम ये ला है, जो ला अनुनासिक आदेश हुआ है तो ये ला है, तो इस ला को हमको अनुनासिक बनाना है, न कि आ को। ये है गलत। आप सभी को टोकिएगा, यदि आपके अध्यापक आपको पढ़ाते हैं तो कहिएगा जी गुरुजी ये आ तो सामान्य है, यहाँ पर जो अनुनासिक है वो क्या है, ये ला है, इसलिए ल तो विद्वान लिखति, विद्वान लिखति, इस प्रकार से उच्चारण होगा। ये आपको मैंने ऐसी चीज बता दी कि आप अच्छे अच्छे विद्वानों को भी इस बात में अटका सकते हैं, वो गलत लिखते हैं। आप पुस्तक में देख लीजिएगा, गलत मिलेगा, वह गलत है। तो इसलिए आपको अब आगे से कैसे लिखना है, अनुनासिक आपको ल के ऊपर लगाना है, राइट। इस, इस प्रकार से यह संधि आज पूर्ण हुई, अर्थात लत्व संधि। आइए मित्रों, अब हम इस कक्षा को यहीं विराम देते हैं। शीघ्र ही आपको हम नई संधि लेकर के उपस्थित होंगे। तब तक के लिए आप सभी को प्रणाम करता हुआ अपनी वाणी को विराम देता हूं। इति ओम शम।